नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। प्रतीक बब्बर ने हाल ही में अपनी लाइफ के सबसे चैलेंजिंग फेज के बारे में बात की। उन्होंने बताया कि जब वो 18 साल के थे तभी उन्हें रिहैब सेंटर भेज दिया गया। भाग मिल्खा भाग जैसी फिल्मों के साथ उन्हें हाथ धोना पड़ा था, जिनमें पहले उन्हें कास्ट किया गया था। एक इंटरव्यू में प्रतीक ने बताया कि जब वो 18 साल के थे तब परिवार वालों ने उन्हें चालाकी से रिहैब सेंटर भेज दिया था। वजह ये थी कि वो हर समय नशे में रहते थे। रिहैब सेंटर के बारे में उन्होंने कहा कि यहाँ वो हमेशा खोए हुए रहते थे और सुसाइड के ख्याल भी आते थे। प्रतीक को फिर तब गहरा दुख पहुंचा था जब उन्हें लगा था कि फिल्म इंडस्ट्री ने भी उनके साथ गलत किया है। उन्हें अपनी फिल्म रिलीज न होने के कारण फिर से शराब और ड्रग्स की लत लग गई थी। इस वक्त प्रतीक सिर्फ 25 साल के थे। प्रतीक ने अपने रिलेशनशिप के बारे में बात की। उन्होंने बताया कि एमी जैक्सन से ब्रेकअप के बाद वो पूरी तरह से टूट गए थे। प्रतीक ने यह भी बताया कि सानिया को कुछ समय डेट करने के बाद उन्होंने शादी की थी, मगर बाद में अलग-अलग विचारधारा होने की वजह से दोनों का रिश्ता लंबा नहीं चल सका। उन्होंने ये भी कहा कि जब उनकी शादी हुई तो 32 साल के थे और 35 तक बच्चे चाहते थे, लेकिन परिवार वाले इसके लिए प्रेशर बनाने लगे थे, मगर उनकी पत्नी जल्दी मां नहीं बनना चाहती थी। इस कारण भी दोनों में अनबन रही। प्रतीक का कहना है कि शादी धोखे जैसी थी। प्रतीक बब्बर ने अपनी लेडी लव प्रिया बनर्जी की तारीफ की और कहा कि वो अब उनका घर है। एक्टर ने याद किया कि जब प्रिया ने अपनी सगाई तोड़ दी थी, जब प्रतीक ने उन्हें मैसेज किया था, यहाँ से उनकी बातचीत शुरू हुई थी, जो बाद में रिश्ते में बदल गई। इस साल वैलेंटाइन डे पर कपल ने अपने रिश्ते को ऑफिशियल किया था। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।